विशेश जब कामना रेती है विशेश कामना आज आपके मन कर गया है एक सुआट चावल के दाने में को शिवजी को चड़ाना एक सुआट चावल के दाने मुझे शंकर भगवन को चड़ाना विशेश आज आपके मन में कोई मनोरत बड़ा है कोई कामना बड़ी है और बाब अपने विन्फी करी कि मेरा यह कार्या तक रहा है आप पूरा करोगे मुझे विश्वास है 108 चावल के दाने चड़ाना अपने चंदन लगाया हाथ की हतेली पर 108 चावल के दाने जो घड़ से गिनकर लेकर जाए हो उसको हतेली में रखा एक चावल का दाना नहीं चड़ाया है हतेली में रखतर जो विशेश कामना जैसे किसी कर्मकांडी ब्रह्मन से पूछा जाए पूजन होने के बाद में विशेश अर्ग दिया जाता है उसी तरह विशेश कामना के लिग दुख कटता ही नहीं है दुख कटी ही नहीं रहा है मान लोग को यह सर दुखाई गया कि वो कटने का नामी नहीं नहीं ले रहा है बहुत हार चुके हम जिन्दगी से वो कटी ही नहीं रहा है थोड़ा ठीक होता फिर दुखाता फिर ठीक होता फिर दुखाता तो शिवर शक्ती का स्मरण बेल पत्री के पेड़ के नीचे जब भी भी घीका दिया लगाने जाओ तो दो बाती एक ही दिये के अंदर एक चावल का दाना उसमें डाल कर अपनी कामना करकर फिर जला तीन या चार सुम्बर करके देख लो क्या जा रहा है अगर मान लो कोई दुख ऐसा है कि वो कटने का नाम ही नहीं ले रहा है कभी कुछ तकलीप कभी बाबा का शिव शती का शिव पार्वति का शिव शती का शिव अन्पुर्णा का स्मरम करकर लगा जिसे बेले के फल का गुर्दा, बेल का जो फल होता है, बेल पत्री का फल, उसका जिससे गुर्दा, उसके अंदर का जो भाग होता है, बेल का गुर्दा उसको अगनी में जलाकर, उसकी भस्म तयार करकर, चान कर, चान कर, जब आपकी यहां विद्वान ब्रहमन, शिवजी का अभिशेक कराते हैं, पूजन कराते हैं, तो उसमें लिखते हैं, पूजन के साहित्य में, बेल पत्री, धतूरा, दुरवा, ये, उसमें नीचे लिखेंगे भस्म, लिखते हैं कि नहीं लिखते हैं, भस्म, अभिशेक में चाहिए रहते हैं, तब उस भस्म का थोड़ा सा भी भाग, आप अगर शिव को समर्पित कर रहे हो, तो ये जान ले कि शंकर मनवान्चित फल परदान कर रहे हैं, शिप फल परदान कर रहे हैं, महाराज, बेल पत्री के ब्रक्ष के नीचे बेट कर, हाथ में एक बेल पत्र का पत्ता रख कर, आप पंचाक्छर मंत्र, नमस्षिवाय, ओम नमस्षिवाय, या शिरी शिवाय, नमस्थुभ्यम, या महामर्तियुन जे मंत्र का इस्मन कर रहे हो, पर डंडी का भाग अपनी ओर, बेल पत्र की बीच वाली पत्ती का भाग बीच वाली उंगली की हो, रखकर अगर आप इस्मर्ण कर रहे हैं और अपने काम ना करकर बेल पत्री के ब्रक्ष के नीचे बेट कर उस पत्ते को सम्मुख रखकर बावा से विनय करकर एकान तुमें उस बेल पत्री के ब्रक्ष की छाओं में बेल पत्री के ब्रक्ष की छाओं आप काम ना करकर उस पत्ते को शंकर भगवान के उपर समर्पित कर रहे हैं तो यह जान कर रखें कि पारवती और शिव का मिलन करवा रहे हैं और अपनी मनवान चित्थल कामना पूर्ण करवा रहे हैं क्योंकि शिव और पारवती का जब मिलन होता है शंकर पारवती जब एक दूसरे के सम्मुख में होते हैं शिव और पारवती जब एक दूसरे के सामने अपने बच्चों के कारण एक दूसरे के सम्मुख में आते हैं तो उनके चेहरे पर पर सनता का भावा जाए कि फल मनवांचित फल की कामना आप जिस कामना के लिए कर रहे हैं विभा के लिए नोक्री के लिए सर्विस के लिए वेपार के लिए रोगमुक्ती के लिए आप जिस कामना से कर रहे हैं बस उसे कहा कर रहे हैं कभी सोंबार का दिन हो क्योंकि संकर जी को सोंप्री है है हुम स कोंबार का दिन चंद्र का वाद शिव जी को प्रीव है तुकान पर 24 गंटे बेठो तो वेपार नहीं होता घर में लच्मी नहीं टिक रही हो पैसा नहीं आ रहा हो तो बढ़के पेड़ के नीचे पीपल के पत्ते के ऊपर बढ़के पेड़ के नीचे की मिठी को घीला करकर के के शिवलिंग analogy कि क्या बनाता की की संकर बेख्वान का शिवलिंग बनाकर महते नाम से पूजन करो health हाथ अजान दही चड़ा दीज्यों उस नहीं को थोड़ा सा चम्मज में उठा लीजिए, उस नहीं को लाकर जहाँ तुमारा व्यपारaneous जहां कमाने के लिए बेटते दुकान पर बेटते हो उस दुकान पर उस दही से स्वस्तिक बना दीजिए और इस पीपल के पत्ते पर जो बटकेश्वर महादेव का तुमने निर्मान करा है इसको लिजाकर विसर्जन कर दीजिए आपके दुकान तीम महीने के अंदर धड़ाके से चलना परारब ह लच्मी की कभी कमी नहीं आए यह बटकेश्वर महादेव का पूचा है कौन से महादेव है जम के बोलिए बटकेश्वर इसकंद पुराण करती है जिस व्यक्ति पर कर्जा बहुत ज्यादा मातरा में हो जाता है और कर्जा चूकता नहीं है आप बहुत प्रयास कर लिए करोड़ों रुपे का कर्जा हो गया यहां से लिया वहां दिया वहां से उठाया वहां दिया वहां से उठाया वहां दिया तो निवेधन हैं कभी मुका लगें तर्जा मुक्ति के लिए के लिए dalla Weather अगर क्ट्रेश्ट माना गए मुझें कि इसलिए प्रशासनिक कारे के लिए मानसिक टेंशन में प्रुशानियों में अगर माहाहदय का इसमर्ण किया जाए। और यदि निवेदन करूंगा बहुत जादा यदि आपको करजा हो गया है बहूत जादा करजा हो गया है और वो करजा चुकी नहीं रहा तो थोड़े दिन बढ़के पेड़के नीचे आप बढ़के श्वर महारेव के लिए एक लोटा पानी उसमें थोड़ा सा पिसा हुआ आउस्टाल के गला लेना चावल को पिस लेना पिसकि उस पानी में मिला अर मिलाकर उसमें थोड़ीसी हलदी पुसी वुजसी नाम से बढ़के पेड के नीचे अपनी कामना करकर जो कर जा हुआ है उस करजे का भान देते हुए श्मन देते हुए छोड़ुए महाराज दो या तीन सुम्बार एक ही जगा पर करना तीन सुम्बार वाद महीं से बढ़के पेड़ की थोड़ी सी जड़ उठा लाना और जड़ को कोई धागे में बांद कर या तो अपनी गले में डाल लो या अपनी जेब में पटक लो उसको थोड़े दिन पटक कर रखना लगवग लगवग दो से तीन महीना पटक कर रखो वो जड़ जैसे बढ़का पेड़ विस्तार होता है पानी गिरे ना गिरे जल वरिष्टी हो ना हो गर्मी पड़े ना पड़े उसको कोई पड़े